गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं Rajkumar Singh आप सभी लोगों का अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Class 10 Supplementary Reader का सेकंड चैप्टर, जिसका टाइटल है the judgement seat of Vikramaditya, Vikramaditya ka nyay singhasan। इसकी राइटर हैं सिस्टर निवेदिता। इस लेसन में हम लोग राजा विक्रमादित्य के बारे में पढ़ेंगे जो कभी ujjain में शासन किया करते थे और इन्हीं के नाम पर विक्रम संवत की शुरुआत हुई थी। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, तो चलिए इसको अच्छे से समझते हैं। We all are familiar with the name of Vikramaditya. हम सभी लोग फेमिलियर मतलब परिचित हैं with the name of Vikramaditya, Vikramaditya के नाम से। हम सभी लोग विक्रमादित्य के नाम से परिचित हैं। His reign has been a landmark in the history of our country. Reign मतलब हो जाएगा शासन, लैंडमार्क मतलब होता है महत्वपूर्ण। उनका शासन हमारे देश के इतिहास में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। The Vikram Samvat owes its origin to him. और विक्रम संवत की जो ओरिजिन है, जो उत्पत्ति है, टू हिम मतलब उनसे ही हुई है, अर्थात उनके नाम से ही विक्रम संवत चलता है। Although his name is so famous, यद्यपि उनका नाम इतना प्रसिद्ध है, it is strange that we hardly know anything definite about his life. यह विचित्र बात है कि we hardly, हम लोग मुश्किल से, नो मतलब जानते हैं, एनीथिंग कुछ भी, डिफिनिट मतलब निश्चित रूप से, अबाउट his life उनके जीवन के बारे में। There is one thing certain about him, उनके जीवन के बारे में यह सर्टेन मतलब निश्चित है, हाउएवर कि ही लव्ड जस्टिस एंड लर्निंग, कि वह प्रेम करते थे, जस्टिस मतलब न्याय से एंड लर्निंग मतलब विद्या से, उन्हें न्याय और विद्या से प्रेम था। He gave perfect justice to his people and gathered learned men about him in his court. He gave perfect justice, वह उचित न्याय देते थे, टू his people अपनी प्रजा को, एंड गैदर्ड लर्न मैन और अपने आसपास, गैदर्ड का मतलब होता है इकट्ठा करना या एकत्रित करना, तो उनके पास एकत्रित थे लर्न मैन मतलब हो जाएगा विद्वान, उनके आसपास विद्वान लोग एकत्रित थे, about him in his court मतलब उनके दरबार में, उनके दरबार में विद्वान लोग एकत्रित थे। इट इज सेड, ऐसा कहा जाता है, that he was the greatest जज इन द हिस्ट्री, कि वह इतिहास में सबसे महान न्यायाधीश थे। Vikramaditya was never deceived, Vikramaditya को कभी डिसीव्ड मतलब धोखा नहीं दिया गया।
Nor did he ever punish the wrong man, और ना ही उन्होंने कभी गलत व्यक्ति को दंड दिया। गलत व्यक्ति का मतलब ये हो जाएगा कि ना तो उन्होंने कभी किसी निर्दोष व्यक्ति को दंड दिया। The guilty, guilty मतलब अपराधी, ट्रेम्बल मतलब कांपते थे, अपराधी कांपते थे। When they came before him, जब वे उनके समक्ष, बिफोर मतलब समक्ष आते थे। फॉर they knew, क्योंकि उन्हें पता था, that his eyes, की उनकी आंखें, would look straight into their guilt, उनके अपराध को एकदम स्पष्ट रूप से देख लेगी। And those who came to him with difficult problems, और वे व्यक्ति जो उनके सामने डिफिकल्ट प्रॉब्लम्स मतलब कठिन समस्याओं को लेकर के आते थे, वर ऑलवेज सेटिस्फाइड, वे हमेशा संतुष्ट हो जाते थे। By the way he solve them, जिस प्रकार से वह उनकी समस्याओं का हल करते थे। एंड सो, और इसलिए, इन इंडिया, भारत में, आफ्टर हिम, उनके बाद में, when ever any जज, जब कभी भी कोई न्यायाधीश, प्रोनाउंस्ड, सुनाता है, his judgement, अपने न्याय को, विथ ग्रेट स्किल, बुद्धिमानी के साथ, it was said to him, तो उसके विषय में ऐसा कहा जाता है, oh he must have sat on the judgement seat of Vikramaditya, अरे वह अवश्य ही विक्रमादित्य के न्याय सिंहासन पर बैठा होगा। Has anyone ever seen the judgement seat of Vikramaditya, क्या किसी ने कभी विक्रमादित्य के जजमेंट सीट, न्याय सिंहासन को देखा है? परहैप्स not, शायद नहीं। Because the seat does not exist any more, क्योंकि उनका न्याय सिंहासन अब नहीं है। एग्जिस्ट मतलब हो जाएगा अस्तित्व में होना, मतलब उनके न्याय सिंहासन का कोई अस्तित्व नहीं है। I am going to tell you how it disappeared, और मैं आपको, सिस्टर निवेदिता कहती हैं कि मैं आपको बताने जा रही हूँ कि यह किस प्रकार से डिसअपियर्ड मतलब अदृश्य हो गया। After the death of Vikramaditya, Vikramaditya के मृत्यु के पश्चात the people of Ujjain, Ujjain के लोग, in due course of time, समय के साथ साथ, फॉरगॉट हिम, उन्हें भी भूल गए। His palace and his fortress were ruined, उनका जो महल था और his fortress, उनके जो किले थे, वर रुइंड, रुइंड मतलब नष्ट, उनका महल तथा उनके किले नष्ट हो गए। The heaped up ruins, खंडहरों का ढेर, having been covered with grass, घास से ढक गया था, डस्ट एंड ट्रीज, धूल से और पेड़ों से ढक चुका था। उनके जो महल का और उनके किलों का जो खंडहर था वह ढेर बन चुका था और वह घास, धूल और पेड़ों से ढक चुका था। वह टर्न इनटू अ पास्चर और वह अब एक चारागाह बन चुका था फॉर फीडिंग द कैटल, पशुओं को चरने के लिए। द विलेज पीपल मतलब ग्रामीण use to send their cows अपनी गायों को भेज दिया करते थे आउट टू this pastures इन चारागाहों में टू ग्रेज मतलब चरने के लिए। अर्ली इन द मॉर्निंग प्रातः काल the cattle would go in the care of shepherd boy जो पशु होते थे वह चरवाहे बच्चों की देख रेख में चले जाते थे। And do not return till late in the evening और वे लोग बहुत देर से वापस आते थे। When it was time to return जब उनके आने का समय होता था a shepherd boy would call out from the edge of the pasture एक चरवाहा लड़का उस चारागाह के ईज मतलब किनारे से उनको कॉल आउट मतलब जोर से आवाज लगाता था। And all the cattle along with their cow herds और सभी जो पशु थे वह अपने काउ हर्ड्स मतलब चरवाहों के साथ गैदर्ड राउंड हिम इकट्ठा हो जाते थे। And together they would turn homewards और वह साथ साथ घर की तरफ चल देते थे। Such was the life of shepherd boys in the village about Ujjain. Ujjain के अबाउट उज्जैन मतलब उज्जैन के आसपास के गांवों के चरवाहे बच्चों का जो जीवन था इसी प्रकार का था। There were many of them वह बड़ी संख्या में थे। And in the long days on the pastures और चरागाहों में लंबे दिनों में उनके पास they had plenty of time बहुत ज्यादा समय था। प्लेंटी का मतलब होता है प्रचुर, बहुत ज्यादा समय था। फॉर फन मतलब आनंद करने के लिए। One day they found a playground एक दिन उन्हें एक खेल का मैदान मिला। And how delightful it was और यह कितना आनंददायक था। The ground under the trees was और जो जमीन था उन पेड़ों के नीचे की जो जमीन थी, रफ एंड अनइवन वह रफ मतलब भद्दी थी एंड अनइवन मतलब उबड़ खाबड़ थी, अर्थात पेड़ों के नीचे की जो जमीन थी वह भद्दी थी तथा उबड़ खाबड़ थी। हियर एंड देयर और जहां तहां the ends of a great stone peeped out बड़े बड़े पत्थरों के जो किनारे थे या जो नोक थी वो पीप्ड आउट बाहर की तरफ निकले हुए थे। एंड इन द मिडल और बीच में देयर वाज ग्रीन माउंड एक हरा सा माउंड मतलब टीला, एक हरा सा टीला था। Which looked very much like a जज सीट जो एक न्याय सिंहासन के समान दिखता था।
एट लास्ट अंत में वन ऑफ the boys उन लड़कों में से एक ने थॉट मतलब सोचा, सो मतलब ऐसा, मतलब उसने सोचा कि यह एक न्याय सिंहासन है and seated himself on it और उस पर वह बैठ गया। आई से बॉयज ही क्राइड वह चिल्लाकर कहा, मैं कहता हूं बच्चों, I will be the जज मैं न्यायाधीश होऊंगा। And you can bring all your cases before me और तुम लोग अपने केसेज मतलब मामलों को मेरे सामने लाओ। And we will have trials और मैं उसका निर्णय करूंगा। Then he straightened his face और तब वह अपना चेहरा सीधा किया। एंड बिकेम वेरी ग्रेव और अत्यधिक गंभीर हो गया। To act the part of जज मतलब जज का कार्य करने के लिए वह अपना चेहरा सीधा किया और बहुत गंभीर हो गया। Others saw the fun at once और यह दूसरे बच्चों को एक मजाक लगा। एंड विस्परिंग अमोंग देमसेल्व्स और अपने आप में वो लोग कुछ बात किए। Quickly picked up some quarrel और वे लोग आपस में कुछ झगड़ा किए। एंड अपीयर्ड बिफोर हिम और उसके सामने उपस्थित हो गए। इस ग्रुप मतलब प्रत्येक ग्रुप स्टेट their case अपने मामले को अपने पक्ष को प्रस्तुत किया। One saying that a certain field was theirs किसी एक ने कहा कि यह जो फील्ड थी वह उसकी है। Another saying that it was not and so on और दूसरे पक्ष ने कहा कि यह खेत उनका नहीं है। एंड सो ऑन मतलब इस प्रकार से चलता रहा। They all wanted वे सभी लोग चाहते थे ही मतलब उससे टू सेटल the dispute मतलब उस झगड़े का निपटारा किया जाए। बट now लेकिन अब ऑल ऑफ सडन अचानक से ए स्ट्रेंज थिंग एक अचानक चीज मेड इटसेल्फ फेल्ट एक अचानक चीज का अनुभव किया जाने लगा, मतलब एक विचित्र सी घटना हुई। The boy who appeared so common before he sat down on the mound जो लड़का उस टीले पर बैठने से पहले बहुत ही कॉमन मतलब साधारण दिखाई देता था, लुक्ड सो डिफरेंट नाउ अब वह पूर्ण रूप से भिन्न दिखाई पड़ने लगा। He had become grave and serious वह अब गंभीर हो गया। एंड his tone और उसका स्वर एंड मैनर मतलब तरीका, मतलब उसके जो बोलने का तरीका था वर सो स्ट्रेंज वह बहुत विचित्र हो गया। एंड इम्प्रेसिव और इतना प्रभावपूर्ण हो गया that the rest of the boys कि जो रेस्ट ऑफ the boys मतलब जो बचे हुए लड़के थे वर अ लिटिल फ्राइटेंड वह थोड़ा सा भयभीत हो गए।
Still they thought it was fun, और फिर भी उन लोगों ने समझा कि यह तो एक मजाक है। एंड वंस अगेन, और पुनः एक बार, they put up a fresh case before him, वे लोग पुनः उसके सामने एक नया मामला रख दिए। And once more he gave his judgement, और एक बार पुनः उस लड़के ने अपना निर्णय दिया। And this went on for hours and hours together, और यह घंटों घंटों तक चलता रहा। He sitting on the judge seat, वह जज के आसन पर बैठा हुआ, लिसनिंग टू कंप्लेंट, शिकायतों को सुनता था, एंड प्रोनाउंसिंग सेंटेंसेस, और अपना निर्णय सुनाता था, विद द सेम ग्रेविटी, उसी गंभीरता के साथ, till it was time to return, जब तक कि उनके घर वापस आने का समय नहीं हो जाता था। And then he jumped down from his place, और जब वह अपने स्थान से कूद पड़ता था, and was just like any other cowherd, तो वह अन्य चरवाहों की तरह ही सामान्य बालक हो जाता था।